ओम नमाशिवाय चैत्र मास क्रिष्ण पर्च शष्ठीति थी बुद्धवार बिशाखा नक्षत्र तुला रासी में चंद्रमा चल रहे हैं चंद्रमा आज साम सवा चार बजे बृष्ठिक रासी में प्रवेश कर जाएंगे या इनकी नीच रासी होगी विशाखा नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी ब्रिहस्पति देव हैं आज के जन में जातक आकर्शक, आस्थावादी, इश्वरभट, परंपरावादी और प्रतिभाशाली ब्यक्तित वाले होते हैं ऐसे जातक सोतंत्र विचारधारा वाले और नियाय प्रिय भी होते हैं ये अत्यदिक भावना प्रधान और बेहत सम्वेदन सील भी होते हैं यदि सायोगी लगन रहा, ब्रियस्पति, शुक्र और मंगल की इस्थिती अनकूल रही, तो पूल सफल होंगे मेश राशी के जातकों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है आपका आत्म विश्वास और उर्जय अस्तर दोना बढ़ा हुआ रहेगा हर काम बहुत आसानी से संपन होंगे साजहदारी के कामों में लाव मिलेगा आपकी कारी योजना में अधिकारीयों वा शासन सप्ता का सहयोग बना रहेगा अपने घर ग्रियस्ति पर अच्छे कामों में खर्च की स्थिपी बनी रहेगी नीजी संबंद प्रगार होंगे विवास संबंदी मामलों में अनुकूलता मिलेगी सिक्छा प्रतियोगिता वा संतान संबंदी मामले अनुकूल रहेंगे पारिवारिक शुख सौहार्दर में व्रिद्धी होगी दोपहर के बाद स्वास्थ संबंदी मामलों के लिए साउधानी अपयक्षित है ब्रिश रासी वाले जातकों को अपने स्वास्थ के प्रति साउधानी रखनी होगी ब्रियस्पति और चंद्रमा दोनों आपके छट्वे घर में विशाखा नक्षत्र में चल रहे हैं शरीर में स्राव गंत्रियों जैसे थाईराईड या पैंक्रिया जित्यादी संबंधी गड़बडी संभावित है हाला कि आपके कारियों जिनाएं और आर्थिक पक्ष नहीं प्रभावित होगा सासन सत्ता वो अधिकारियों का सहीयोग बना रहेगा अभिष्ट मित्रों से मुलाकात होगी रुका हुआ धन वापस मिल सकता है सिक्षा वसंतान संबंधी अनकूलता बनी रहेगी दोपहर के बाद किसी समारों में सामिल होने का मौका मिलेगा संबंधों में निकटता आएगी और साजेदारी सफल रहेगी मिथुन डासी वाले जातकों के लिए नई नई जानकारियां सामने आएगी ब्यवसाय संबंधी कुछ नई जानकारी हासिल होगी जोकी लावप्रद रहेगी आगरणी अव्यक्तियों या उच्छ अधिकारियों का आपके लिए सहयोग बना रहेगा सत्रू पक्ष दवे रहेंगे सिक्षाप्रत योगिता में सफलता मिलेगी नई योजनाओं के लागू करने का योग चल रहा है दोपहर के बाद का समय थोड़ा उल्जन भरा हो सकता है उत्साह में कमी और नकारात्मक विचारों का मन में आना संभावित है स्वास संबन्दी अनुकूलता बनाए रखने के लिए सावधानी रखनी होगी करक राशी के जातकों के लिए आज का दिन सफलता भरा रहेगा आपका आत्म विश्वास और उर्जा अस्तर दोनों हर काम संपन्द करने के लिए सक्षम होंगे रुके हुए काम चालू होंगे बड़े कामों में निवेश का योग बना हुआ है भूमी वाहा निट्यादी में निवेश के लिए समय अनकूल है सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी ग्रिहों को योगी वस्तुओं में बिद्धी होगी और किसे समारों में शामिल होने का मौका मिलेगा इन सबके अतिरिक्त स्वास संबंधी मामलों में सावधानी रखनी होगी विशेश तोर पर पेट संबंधी समस्याओं के लिए सिंग राशी वाले जात्कों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा आपके मेहनत के अनुरूप आपको फल मिलता जाएगा ब्यावसाईक और आठिक मामले सामाने तया अनुकूल रहेंगे मगर दोपहर तक प्रयास अधिक करना होगा दोपहर के बाद का समय ज़्यादा अनुकूल महसूस होगा और आपको हर काम के प्रति अधिक अनुकूलता महसूस होगी दूर बैठे ब्यक्ति से भी लाव संभव होगा, नीजी रिष्टे प्रगाड होंगे और नकारात्मक विचारों वाले ब्यक्तियों से दूर रहना होगा कन्यारासी के जात्कों का दोपहर तक का समय बेहद अनकूल है, आर्थिक लाव प्रचुर मात्रा में होता रहेगा, स्वास्त वव आत्मिश्वास में विध्धी होगी, सामाजिक मानपतिष्ठा बनी गहेगी, साजेदारी वव मित्र जनों से लाव की इस्थिति अनकूल गह नई व्यावसाईक योजिनाओं के प्रयाव सार्थक होंगे, सिक्षा प्रतियोगिता में मेहनत करनी पड़ीगी, दोपहर के बाद का समय मन को चिंता ग्रस्त करेगा, विरोधियों के प्रति चिंता बनी रहेगी, मगर भाग्यवस कुछ काम अच्छे होंगे, जन संपर्क से अनुमानित लाव संभावित है, तुला राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन सहयोगी बना रहेगा, आर्थिक लाव और सामाजिक मानपपिष्ठा पूरे दिन बनी रहेगी, सासन सत्ता वा अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, दोपहर के बाद का समय ब्यावस समय नुकूल है, मगर स्वास संबंदी साउधानी रखनी पड़ेगी, मसूरे वा कान से संबंदी समस्याएं बढ़ सकती हैं, और सामाजिक समारोह में सामिल होने का मौका मिलेगा ब्रिश्चिक राशी वाले जातकों को चाहिए कि स्वास संबंधी सावधानी रखें क्योंकि मंगल शीग रही अपनी राशी बदल देंगे शनी और मंगल का योग दूसरे भाव में बन जाएगा आपके दात मसूडे, आँख और कंदे के लिए गंभी रिस्थिती पैदा कर सकता है आज का दिन अच्छे कामों में खर्च और व्यावसाई कुन्नती के लिए सहयोग करेगा आर्थिक लाव की रिस्थिती सामानी रहेगी दोपहर के बाद का समय मन में नकारात्मक विचारों को पैदा करेगा जिससे आपका उर्जा अस्तर प्रभावित हो सकता है आत्मिश्वास में कमी और संतान संबंदी चिंता संबावित है फिर भी पारिवारिक सुक सहार्दर में ब्रिद्धी होगी और नीजी संबंद प्रगाड होंगे परिवार जनों के सहयोग से मन में शांती मिलेगी धनु राशी वाले जात्कों के लिए दोपहर तक का समय आपके उर्जा अस्तर को बढ़ाता जाएगा और क्रमशा हर काम आपके पूरे होते जाएगे आर्थिक उन्नती में सहयोग मिलेगा शिक्षा प्रभ्योगिता में सफलता मिलेगी संतान संबंधी सुर्भ समाचार मिल सकता है नए रिष्टे की बुनियाद मजबूत होगी मगर दोपहर के बाद का समय अनावर्शक खर्च और ग्रिहोपयोगी वस्तू में व्रिध्धि कराने वाला होगा जिससे आप अपव्य महसूस करेंगे आपके काम सुचारू ढंक से चलते रहेंगे मगर किसी से उलजना उचित नहीं होगा साथ ही अपने स्वास्त पर ध्यान देना आवर्शक होगा मकर राशी वाले जातकों के लिए दिन भर का समय अपनी कारी ओजनाओं में सहयोगियों के साथ ब्यस्ता पूर्ण माहौल में दीतेगा अपनी बैठक का नेत्वित तो सफलता पूर्णक धंग से करेंगे नई ब्यावसाई की ओजनाएं फलिभूत होगी अध्यान अध्यापन के लिए समय अनकूल रहेगा दोपहर के बाद आपके कुर्जा अस्तर में और विद्धी होगी तथा माहौल को अपने अनुरूप करने में सफल रहेंगे और पत्नी के स्वास्त के प्रतिचिंता का माहौल बना रहेगा कुमराशी वाले जातकों को अतिरिक्त आर्थिक लाव के लिए नय ब्यावसाईक योजनाओं को कारी रूप में परिवर्टित करना चाहिए जिसके लिए आज का दिल सहयोगी रहेगा भाग वस काम अच्छे होंगे और आपके प्रयास सार्थक होंगे मगर दोपहर के बाद के लिए किसी महत्पूर्ण विषय पर ठोस निरने लेना उचित नहीं होगा संबंधित कामों में विवाद की स्थिति पैदा हो सकती है या साजिस के सिकार हो सकते हैं मगर आर्थिक अनुकूलता बनी रहेगी किसी के दबाव में सलाह लेना उचित नहीं होगा सासन सथा वो अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में मेहनत अधिक करनी पड़ेगी संतान संबंधी चिंता लगी रहेगी और स्वास्त पर सालधानी रखनी होगी मीन राशी के जातकों के लिए आज का दिन सामानने बना रहेगा आपका उर्जा अस्तर बरकरार रहेगा ब्यावसाईक निरंतरता बनाए रखने के लिए आपको अधिक प्रयास नहीं करना पड़ेगा आथिक अनगूलता बनी रहेगी अध्यान अध्यापन में लगे रहे सफलता मिलेगी मगर दोपहर के बाद का समय थोड़ा तनाव भरा हो सकता है क्योंकि चंद्रमा अपनी नीच राशी में चले जाएंगे जिससे मन में नकारात्मक भाव का आना संभावित है जो कि आपके उर्जा अस्तर को और आत्मिश्वास को प्रभावित कर सकता है अपने स्वास पर ध्यान रखना होगा धार्मिक भावना बलवती रहेगी सावधानी के लिए नकारात्मक भीचारों वाले रक्तियों से दूरी बना कर रखे महिला बर्ग से अतिरिक तलाव संभावित है आज के लिए वस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाश चुगाए